नमस्कार, आदाब, आप सभी का स्वागत है NewsClick में। हफ्ते की बात पर आज हम चर्चा करने वाले हैं कश्मीर में हो रही राजनीतिक उथल-पुथल पर, और इस पर आगे हमें समझाने के लिए हमारे साथ हैं उर्मिलेश जी। आ, सर, आपका स्वागत है NewsClick में। और कश्मीर में वातावरण जो है, राजनीतिक वातावरण, वो बदलता ही जा रहा है। हम सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को समझाएं कि किस प्रकार से क्या आधार था जो कश्मीर असेंबली को जो गवर्नर रूल लगाया गया, उसके बारे में आप चर्चा कीजिए और हमें हमारे दर्शकों को ये भी समझाइए कि इसके आगे प्रभाव क्या पड़ने वाला है इस पर।
देखो सुमेधा, हमारे देश में कश्मीर एक ऐसा सूबा है जिसमें दो दो संविधान चलते हैं।
जी।
एक तो भारत का संविधान, दूसरा राज्य का अपना एक संविधान है, और राज्य के संविधान का जो धारा अनुच्छेद तिरपन दो बी है उसके तहत जो विधानसभा है उसको भंग किया जा सकता है और भंग उसी रोशनी में किया गया।
हम्म। जी।
लेकिन दिलचस्प बात यह है कि जो दलीलें दी महामहिम राज्यपाल ने, वो दलीलें दोनों कॉन्स्टिट्यूशन को अगर देखा जाए, दोनों संविधानों को अगर देखा जाए, उनकी रोशनी में अगर व्याख्या की जाए उनके एक एक एक्शन की, तो वो बिल्कुल असंवैधानिक नजर आते हैं।
जी। हम्म।
और ये ऐसा नहीं कि व्याख्या का प्रश्न है, ये सच्चाई है। व्याख्या मान लीजिए किसी की अलग हो सकती है, किसी की दूसरी हो सकती है, किसी की तीसरी हो सकती है। यहाँ तो कोई जो दलील उन्होंने दी है, तीन दलील, वो तीनों दलीलें काम में नहीं दिखती हैं।
जी।
नंबर एक, उन्होंने कहा, जो कहा मैं कोट करता हूं उनको, आ, मतलब हिंदी में, क्योंकि अंग्रेजी में छपी हैं चीज़ें तो मैं हिंदी में कह रहा हूं कि दोनों जो गठबंधन थे परस्पर विरोधी थे।
जी।
उन्होंने PDP का नाम लिए बगैर और जो National Conference है, कांग्रेस है, उन्होंने कहा कि ये जो गठबंधन थे वो स्थायी सरकार नहीं दे सकते थे क्योंकि परस्पर विरोधी विचार की पार्टियां थीं।
जी।
पहला। दूसरा, उन्होंने देखा दिया कि राज्य में फ्रेजाइल सुरक्षा परिदृश्य है, जो इस वक्त जो वहाँ पर सिक्योरिटी सिनेरियो है वो बहुत ही फ्रेजाइल है। ऐसे में सुरक्षा बलों की सपोर्टिव सरकार चाहिए थी, इसका मतलब कि इस गठबंधन से वो संभव नहीं थी। और तीसरी बात जो उन्होंने कही है वो बड़ी दिलचस्प है कि दीर्घकालिक कालिकता इस सरकार में न होती, यानी लंबे समय तक ड्यूरेबल न सरकार होती, इन कारणों से हमने विधानसभा को भंग करके और राज्यपाल का शासन लागू किया है।
हम्म हम्म। जी।
अब पहले को देखते हैं हम।
भारत के संविधान में ये कहीं नहीं दर्ज है, उसकी व्याख्या में कहीं दर्ज नहीं है, सरकारिया आयोग की किसी रिपोर्ट में दर्ज नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के जितने अब तक के आदेश आए हैं इसके मुतल्लिक कहीं ये इंटरप्रिटेशन नहीं है कि अगर राजनीतिक दल अलग-अलग सोच के हों और वो गठबंधन बनाते हैं, चाहे वो प्री पोल हो या बाद का हो, तो वो सरकार बनाने के काबिल नहीं होंगे या असंवैधानिक होगी सरकार इस तरह की, या उनको बनाए जाने का आमंत्रण देना गलत होगा।
हम्म। हम्म।
पहली बात तो यह है। दूसरी बात कि PDP और BJP ने सरकार वहीं पर बनाया था कुछ ही समय पहले, और दोनों के राजनीतिक दर्शन विचारधारा बिल्कुल उलट थे, लेकिन बनाया क्योंकि उनको लगा कि चुनाव में जो मैंडेट आया है उस मैंडेट के हिसाब से ये बात बनती है।
जी जी।
कुछ ही दिन पहले हमने देखा कर्नाटक में जेडीएस और कांग्रेस, ये दो पॉलिटिकल पार्टी ने एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ा, लेकिन सरकार बनी उनकी, पहले BJP की बनी।
जी।
BJP जब नहीं कामयाब हो सकी फ्लोर ऑफ the house पर अपना साबित करने में बहुमत, तो इनकी बनी। असंख्य उदाहरण मैं दे सकता हूं आपको भारत में जो ऐसा हुआ।
जी।
दूसरी जो बात उन्होंने कही कि फ्रेजाइल सुरक्षा परिदृश्य, तो आप क्या चाहते हैं कि कोई ऐसी सरकार न बने जम्मू कश्मीर में जिनका सुरक्षा बलों के सुरक्षा संबंधी पर्सपेक्टिव या नजरिए से तनिक भी जो असहमत हो?
जी।
ये क्या आप कहना चाहते हैं? दीर्घकालिकता आप कह रहे हैं। तीसरा, भाई सरकार छह साल के लिए वहां बनी है, छह साल कार्यकाल है विधानसभा का, हमारे यहाँ पांच साल होता है, जम्मू कश्मीर में छह साल होता है, लेकिन आपने बीच में भंग कर दिया। उस वक्त आपने भंग नहीं किया जब विधानसभा को सस्पेंड किया गया, सरकार जब भंग, जब जब अपदस्थ हो गई, लेकिन आपने तब किया जब आपको लगा कि भारतीय जनता पार्टी सरकार बनाने में अक्षम है और इनके पास छप्पन लोग थे सत्तासी सत्तासी में, वहाँ 89 का पूरा विधानसभा है जिसमें 87 इलेक्टेड होते हैं और दो नॉमिनेटेड होते हैं, 56 जिसके पास सदस्य हैं उनकी सरकार आपने नहीं बनने दी। तो मैं समझता हूं कि गवर्नर साहब की दलीलें बिल्कुल निराधार हैं, संवैधानिक ही नहीं है।
इस मुद्दे पर और भी ज्यादा इसको जो है आगे ले जाया गया जो है BJP की ओर से जिस प्रकार की बयानबाजी उसके बाद हो रही है। उन्होंने ये तक कह दिया कि कांग्रेस और PDP सरकार बनाने की जो कोशिशें कर रहे हैं ये पाकिस्तान के इशारे पे की जा रही हैं। तो इस प्रकार की बयानबाजी इस माहौल में किस तरह से हानिकारक है और आगे ये इसका प्रभाव क्या हो सकता है?
बहुत महत्वपूर्ण सवाल आपने किया, क्योंकि आ, आ, जैसे ही ये घटना घटी उसके बाद से आ, राम माधव साहब जो पार्टी के इंचार्ज जनरल सेक्रेटरी हैं, दूसरी तरफ कविंद्र गुप्ता जो वहाँ डिप्टी चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं इसी सरकार में, पिछली सरकार में, इन दोनों ने ये आरोप लगाया।
जी।
और उस आरोप को ये नहीं कि आ, पार्टी के बड़े नेताओं ने कहा हो कि नहीं ये गलत है, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं।
ये आश्चर्यजनक है और मुझे ऐसा लगता है कि इस तरह की बयानबाजी करके आप क्या चाहते हैं? आप क्या जम्मू कश्मीर में जो मुख्य धारा की राजनीतिक पार्टियाँ हैं, जो चुनाव लड़ती हैं, जो भारत की संसदीय निर्वाचन प्रणाली में संविधान में यकीन करती हैं, जिन्होंने 26 अक्टूबर 1947 के बाद से ही लगातार जम्मू कश्मीर के भारत में सम्मिलन, एक्सेशन को संवैधानिक एक यथार्थ के रूप में एक्सेप्ट किया है, आप उनको खारिज कर रहे हैं। तो अगर उनको आप खारिज कर रहे हैं तो आप किसका साथ दे रहे हैं? आप इसका मतलब कश्मीर वैली में सचमुच पाकिस्तान का साथ दे रहे हैं और साथ ही नहीं दे रहे हैं। आप देखिए जम्मू कश्मीर में क्या असलियत रही है। हमने इतने वर्षों जम्मू कश्मीर कवर किया और हमने हमेशा महसूस किया कि जो मेन स्ट्रीम की पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो नाराज जो तबका है उनको मनाने की कोशिश करती हैं कश्मीर वैली में।
जी बिल्कुल।
और दूसरी तरफ हमने देखा लंबे समय तक कि पाकिस्तान कैसे परसुएट करता रहा है या वो वो कोशिश करता रहा है, कंस्पायर करता रहा है कि कैसे नौजवानों को अपनी तरफ मिलाया जाए। ये जो भारत की सरकार है, भारत के जो लोग हैं जो चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर उनके साथ रहे, उसमें ये main stream political party Kashmir की हैं, वही एक बहुत बड़ा उनके लिए सहयोगी या एक सहायक ताकत रही हैं कि वहाँ के नाराज लोगों को अपने साथ वो खींचती रही हैं, भारत की तरफ खींचती रही हैं।
जी।
आप सबको मिटा रहे हैं, आप सबके ऊपर कीचड़ उछाल रहे हैं, आप सबके चेहरे पर एक तरह से दाग लगा रहे हैं। आप ये क्या कर रहे हैं? आप तो मुझे लगता है कि बगैर कोई कोशिश किए पाकिस्तान के लिए आप जगह बना रहे हैं। और आज की स्थिति यह है कि कश्मीर वैली में अगर देखा जाए तो नौजवानों का एक तबका जिनको यही पॉलिटिकल पार्टी सत्ता में जब रहती हैं तब या जब विपक्ष में रहती हैं तब कम से कम एक विधानसभा के स्तर पर, विधानमंडल के स्तर पर, गवर्नेंस के स्तर पर इनकी से रहती है। एक संवाद का जनता से एक जरिया होता है, PDP हो चाहे National Conference हो, लेकिन आपने वो सब मटियामेट कर दिया, आपने खत्म कर दिया। तो इस तरह से आपने उन नौजवानों को या वहाँ के लोगों को एक तरह से पाकिस्तान के लिए ऐसा लगता है कि आपने एक ऐसी जगह दे दी है कि पाकिस्तान ज़्यादा अगर काम न करेगा तो भी कश्मीर में वो आपकी जो नॉनसेंस है, आपकी जो मूर्खतापूर्ण कार्रवाई है, उससे उसको फ़ायदा मिलेगा।
जी।
ये एक आज की असलियत है जो मैं समझता हूं कि भारतीय राष्ट्र राज्य के लिए, हमारे संवैधानिक लोकतंत्र के लिए बेहद खतरनाक है। और ये ये भी साबित करता है कि मौजूदा जो देश को चलाने वाले लोग हैं कैसे सिर्फ और सिर्फ 2019 के आने वाले चुनाव के मुतल्लिक कश्मीर को पूरे भारत भा, पूरे भारत को कश्मीर के खिलाफ खड़ा कर रहे हैं और कश्मीर में जो माहौल बना रहे हैं इसलिए बना रहे हैं ताकि उनको चुनावी फायदा मिल सके।
मेरा अगला प्रश्न जो आपसे है वो इसी फायदे की बात पर होगा। आपने कहा कि किस तरह से पाकिस्तान को जो फ़ायदा है वो BJP सरकार एक जगह बना रही है कश्मीर में करवाने के लिए और 19 के इलेक्शंस जो हैं बस कुछ ही महीने दूर रह गए हैं। तो मैं ये जानना चाहती हूँ आपसे कि किस तरह का फ़ायदा BJP को होगा इस संवेदनशील स्थिति से जो उन्होंने कश्मीर में बना दी है।
देखिए, BJP को जो फायदा होगा वह तो यूँ कहा जाए कि शेष भारत में जो जिस तरह से वो मंदिर मस्जिद के नाम पर चीज़ों को कम्युनलाइज कर रहे हैं, पोलराइज कर रहे हैं, आप आप एजुकेशन के क्षेत्र में, हेल्थ के क्षेत्र में, दुनिया के दुनिया के तमाम देश जो तरक्की पसंद हैं वो चाहते हैं कि उनके यहाँ एजुकेशन बेहतर हो, हेल्थ केयर बेहतर हो, उनके यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड हो।
जी।
आप सब कुछ छोड़ करके, क्योंकि भारत की हालत जो है, जो सोशल इंडिकेटर्स भारत के हैं वो पूरी दुनिया के विकासशील देशों में भी लगातार नीचे गिर रहे हैं, लेकिन आप लोगों को मंदिर मस्जिद के नाम पर लड़ा रहे हो, आप मूर्तियाँ दिखा रहे हो कि आप कितनी ऊंची मूर्ति बना सकते हो।
जी।
आप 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 आपके पास प्रोजेक्ट्स नहीं है, आपके पास विकास योजनाएं नहीं है। ठीक उसी तरह से मेरा ये मानना है कि कश्मीर भी शेष भारत में एक विघटन के लिए, एक विभाजन के लिए उसको एक एजेंडा बना रहे हैं। तो ये मुझे लगता है इसके जरिए ये शेष भारत में मोबिलाइज करना चाहते हैं कि देखिए हम कश्मीर में ये ऐसा कर रहे हैं, इसके इसकी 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 इमोशनल एक अपील पैदा करना चाहते हैं जो यथार्थ नहीं है।
जी।
लेकिन इसका जो दूसरा जो पहलू है सुमेधा, वो बहुत खतरनाक है। वो मैं आपके सामने इन्हीं के आंकड़ों को कुछ रखना चाहता हूँ।
जी। जी, ज़रूर।
देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी भी भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री थे एनडीए वन के दौरान।
जी।
उन्होंने भी बहुत सारे ब्लंडर्स किए कश्मीर में। बहुत सारे लोग समझते हैं कि वाजपेयी जी ने सब कुछ कश्मीर में बड़ा महान किया जिनकी वजह से पटरी पर आ गया। ऐसा नहीं है, उनसे भी गलतियां हुई, लेकिन उन्होंने बाद में कुछ गलतियों को करेक्ट किया। तो उनके कार्यकाल के उत्तरार्ध में और मनमोहन सिंह के दस वर्षों के कार्यकाल में भी बहुत सारी गलतियां हुई, लेकिन फिर भी कुछ अच्छे जो काम हुए, खासकर मुफ्ती मोहम्मद सईद जब मुख्यमंत्री बने थे पहली दफ़ा, वो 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 एनडीए के समय शुरू में, तो उस दरमियान हुआ ये था कि कुछ एक काम हुए और उन कामों की वजह से, जैसे एक एक हीलिंग टच की पॉलिसी आई सामने, उसकी वजह से कश्मीर जो है धीरे धीरे पटरी पर आता नजर आया। ये वही दौर है जब परवेज मुशर्रफ की आई मीन अपने देश के जो प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह, उनकी हवाना में एक बड़ी बैठक हुई थी कि कैसे कश्मीर में हालात को नॉर्मलाइज किया जाए और इंडो पाकिस्तान रिलेशंस में भी एक बेहतरी लाई जाए। तो धीरे धीरे पटरी पर आ गया था कश्मीर का मामला। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हिंसा खत्म हो गई थी या अशांति खत्म हो गई थी या कि वहाँ वायलेंस बिल्कुल नामो निशान मिट गया था, बिल्कुल नहीं। लेकिन एक चीज़ जरूर हुई थी कश्मीर में कि धीरे धीरे चीज़ें जो हैं वो नॉर्मलाइज हो रही थी। और मैंने देखा कि जो गृह मंत्रालय के अपने आंकड़े हैं, मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं ये साबित करने के लिए कि कैसे Narendra Modi जी के आने के बाद जो कश्मीर धीरे धीरे पटरी पर आ रहा था वो पटरी से नीचे उतर गया।
जी। जी।
और ये मैं अपनी ओर से नहीं कह रहा हूं, ये Narendra Modi जी की सरकार के अपने आंकड़े हैं और वो ये हैं।
जी। जी।
देखिए, 2012 में टोटल घटनाएं जो मिलिटेंसी रिलेटेड हुई थी कश्मीर में वो 220 थी।
इसमें सिक्योरिटी फोर्सेज के जो लोग मारे गए थे 38 मारे गए थे, सिविलियन 11 और जो टेररिस्ट थे या कथित मिलिटेंट्स थे वो 50 मारे गए थे। 2013 में 170 घटनाएँ हुई, तिरपन सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग मारे गए, 15 सिविलियन मारे गए, 67 टेररिस्ट या कथित मिलिटेंट्स मारे गए। 2014 में 2022 घटनाएँ हुई, सैंतालीस सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग मारे गए, 28 सिविलियन मारे गए, 110 मिलिटेंट्स मारे गए, कथित मिलिटेंट्स या मिलिटेंट्स जो भी कहिए। 2015 में 2008 घटनाएँ हुई, उनतालीस लोग मारे गए सिक्योरिटी फोर्सेज के, 17 लोग सिविलियंस मारे गए, 108 मिलिटेंट्स या कथित टेररिस्ट मारे गए। 2016 में 322 घटना होती है, बयासी सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग मारे जाते हैं, 82, 15 सिविलियन मारे जाते हैं, 150 मिलिटेंट्स या टेररिस्ट मारे जाते हैं। 2017 में 342 घटना होती है और 80 सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग मारे जाते हैं, 40 सिविलियन, 213 कथित मिलिटेंट्स या टेररिस्ट मारे जाते हैं। 2018 ये चल रहा है। अभी तक जो आंकड़ा है वो ये है जिस जो अभी सारे आंकड़े नहीं आए हैं, लेकिन हम नवंबर महीने में हैं और हमारे पास अक्टूबर तक का जो मामला है उसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के 80 लोग मारे जा चुके हैं, 80, और जो मिलिटेंट्स हैं 210 मारे गए हैं।
जी।
तो ये आंकड़ा जो स्वयं मोदी सरकार का आंकड़ा है ये बताता है कि किस तरह जम्मू कश्मीर में जो स्थितियां बेहतर हुई थी धीरे धीरे, वो कैसे पटरी से जम्मू कश्मीर नीचे उतर चुका है। तो मुझे लगता है कि आंकड़े स्वयं यथार्थ और सच्चाई का आ, को सामने लाते हैं।
जी।
तो ये ऐसा मंजर है जिससे आप जम्मू कश्मीर के नाम पर शेष भारत में वोट उगाही के लिए अपना कद, अपनी कवायद तो कर सकते हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर का जो सूरत हाल है वो बेहद ख़राब आपने कर दिया है। जम्मू कश्मीर को अविभाज्य अंग भारत का कहने वाले लोग किस तरह उसको एलिनेट कर रहे हैं, ये घटना वो बताती है। और राष्ट्र और राज्यपाल का जो शासन लागू किया गया है वो इससे लिंक्ड है।
जी। मैं आपसे आखिरी एक सवाल ये पूछना चाहूँगी, जिस प्रकार के आपने आंकड़े रखे हैं इनसे एकदम स्पष्ट हो जाता है कि किस प्रकार का हिंसा का माहौल जो है जम्मू और कश्मीर में अभी देखने को मिल रहा है। तो क्या आप कहना चाहेंगे कि एक पूर्ण तरह से एक विफलता जो है हमें देखने को मिल रही है लॉ एंड ऑर्डर की और पीसफुल जो सिचुएशन है उसकी?
देखिए, जम्मू कश्मीर का इतिहास अगर देखें, थोड़ी थोड़ा सा हम इसको विस्तार में अगर लें, जम्मू कश्मीर के साथ हमेशा से आ, ये उसकी उसकी ऐतिहासिकता ऐसी है कि हमेशा ब्लेंडर्स किए गए, कई बार कुछ अच्छे काम हुए लेकिन ज़्यादातर ब्लेंडर्स हुए।
हम्म। जी।
हमने देखा कि नेहरू जी के कार्यकाल में भी गलतियों की शुरुआत वहीं से हो गई थी, जब उन्नीस सौ तिरपन के 9 अगस्त को शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की सरकार अपदस्थ कर दी गई।
जी।
और अपदस्थ कर क्यों की गई? क्योंकि वहाँ बेहतर किस्म के लैंड रिफॉर्म्स लागू किए गए थे और तमाम प्रो पीपल पॉलिसीज ली गई थी, लॉबिंग की गई और सरकारों को अपदस्थ किया गया।
हम्म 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 जी।
इस तरह की न जाने कितनी गलतियाँ बार बार की गई। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि Narendra Modi जी की सरकार ने जो किया है ऐसा पहले कभी नहीं किया गया, कई बार राज्यपाल शासन लागू किया गया है, लेकिन पहले और अब में एक अंतर है।
जी।
जैसे 1987 में जब वहाँ विधानसभा चुनाव हो रहा था तो आ, मुस्लिम यूनाइटेड फ्रंट नाम का एक फ्रंट बना था, जिसके बारे में कहा जाता था कि ये अलगाववादी या जो नाराज़ तबका है, जैसे आज जो हुर्रियत है, उस तरह के लोगों का मोर्चा है।
हम्म हम्म हम्म।
उस मोर्चे को के उम्मीदवारों को जहां वो चुनाव जीत रहे थे जीतने नहीं दिया गया।
जी।
और आपको बताऊं मैं कि 1987 के चुनाव में अगर वहां के नाराज लोगों के राजनीतिक मोर्चे को, उनके उम्मीदवारों को जहां वो जीत रहे थे चुनाव, उनको जीतने दिया गया होता तो शायद कश्मीर वैली में मिलिटेंसी आज जैसी न होती या हमने बीसियों साल जो देखा है वैसा न होता।
हम्म।
ये हिजबुल मुजाहिदीन के जो कमांडर इन चीफ सलाउद्दीन साहब है, ये जनाब भी जो आज भारत के लिए सिरदर्द बने हुए हैं, ये उम्मीदवार थे, लेकिन लोग कहते हैं कि ये इनका जीतता हुआ चुनाव हरा दिया गया और इनको पीटा गया, इनके जो जो इनके जो चुनाव एजेंट थे उनको पीटा गया और ये उस पार चले गए और पाकिस्तान की मदद से ये ये तमाम तरह की खुराफात की कार्रवाई करने लगे।
जी।
तो किस तरह से डेमोक्रेसी को हमने कमज़ोर किया है वहाँ, किस तरह से अवाम को इन्वॉल्व करने के बजाय अवाम को एलिनेट किया है कश्मीर वैली में, कभी जम्मू को कश्मीर से लड़ाया, कभी लद्दाख को श्रीनगर से लड़ाया, ये तिकड़म करते रहे हैं।
जी।
हमारा ये कहना है कि ये गलतियों से सबक लेना चाहिए था आज की सरकारों को, क्योंकि पूरी दुनिया में जो लोग हैं, डेमोक्रेसी जहां है, अपने लोगों को एलियनेशन से निकालती हैं, इन्वॉल्व करती हैं, इंक्लूसिव और बनाती हैं समाज को। हमने इंक्लूसिव बनाने की कोशिश नहीं की, हमने उनको और अलग किया। आज जो हकीकत है वो ये है कि जो पहले से भी ज़्यादा जटिल है और विकराल है, आज हम कम्युनल एजेंडे के तहत सारी चीज़ों को मिक्स कर रहे हैं।
जी।
तो ये जो मोदी सरकार की जो कार्रवाई है, जिसकी वजह से हिंसा का जो आप पूछ रही हैं, अशांति का और एलियनेशन का जो एक माहौल बना है, मैं समझता हूं कि पहले की गलतियों से भी सीखने का कोई चिन्ह, कोई निशान नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
और हम एक तरह से आतंकवाद और उग्रवाद को, उसकी जेनेसिस को, उसकी जो पृष्ठभूमि है उसको हम शिनाख्त उसकी नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
हम ऐसे काम कर रहे हैं जिससे हम जनता को एलिनेट करें और जनता को इन्वॉल्व किए बगैर हम उस पर अटैक कराएं, ये स्थिति बन गई है।
जी।
और मैं समझता हूं कि न तो ये सिक्योरिटी फोर्सेज के लिए अच्छी स्थिति है, ये सेना और सिक्योरिटी फोर्सेज के लिए भी अच्छी स्थिति नहीं है, किसी के लिए नहीं है, ये पूरे भारत की आवाम के लिए अच्छी स्थिति नहीं है।
जी।
तो ये मेरा जम्मू कश्मीर पर ये मेरा कहना है।
और इसी बात के साथ हम आपका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। आपने इतने विस्तार में हमें जम्मू एंड कश्मीर की जो स्थिति है और राजनीतिक उथल-पुथल है उसको समझाया। शुक्रिया सर। और इसी बात के साथ हम समाप्त करते हैं आज का कार्यक्रम। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए आपका धन्यवाद।